Hello students, welcome to science explainer channel. और मैं आपको दे रहा हूँ क्लास ट्वेल्थ के लिए इम्पॉर्टेंट physics के MCQ question, multiple choice question और शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन। और इससे पहले मैंने chapter number one, chapter number two, chapter number three के इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन और शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन दिए हैं। और अब हमारा चल रहा है चैप्टर नंबर फोर, और चैप्टर नंबर फोर के भी मैंने कई पार्ट आपको दे दिए हैं। जो students चैनल पर नए हैं वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक होगा, उससे जाकर देख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। आज के क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक को क्षेत्र के सापेक्ष कैसे रखा जाए कि चालक पर अधिकतम बल काम करे, अधिकतम बल लगे। तो देखिए, अगर कोई चालक तार, अगर कोई हमारा क्या है, वायर है, चालक तार है और एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में रखा है और चालक तार में धारा प्रवाहित हो रही है, जैसे ये मेरा है, ये मान लो ये हमारा नॉर्थ साइड है, ये हमारा साउथ साइड है और बीच में इसमें एक चालक तार है और चालक तार में आई धारा प्रवाहित होती है। तो इस चालक पर जो बल लगेगा उसका फॉर्मूला होता है F equal to B I L sine theta. और अगर हम देखें कि कितना अधिकतम बल होगा, तो अधिकतम बल तब होगा जबकि यहाँ थीटा का मान 90 डिग्री का हो, और 90 डिग्री का मान तब होगा जब चालक का जो चुंबकीय क्षेत्र है, मैग्नेटिक फील्ड और करंट की डायरेक्शन एक दूसरे के लंबवत होती है। तो हमारा आंसर ये होगा कि अगर धारा का मान और चुंबकीय क्षेत्र बी का मान एक दूसरे के लंबवत होता है, 90 डिग्री के एंगल पर होता है, तो जो बल का मान होगा वो अधिकतम होता है। इसका मान क्या होगा? अधिकतम होगा। तो चुंबकीय क्षेत्र और धारा का मान एक दूसरे के लंबवत होने पर चालक के अंदर लगने वाला बल अधिकतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पर। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि पिछले एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड, एक इलेक्ट्रॉन को कुछ विभवांतर देकर त्वरित कराया जाता है और फिर 0.09 वेबर पर मीटर के एक समान चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत प्रवेश कराया जाता है। चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश करते समय इसका वेग दस की घात आठ मीटर पर सेकंड है। इलेक्ट्रॉन के वृत्ताकार मार्ग की त्रिज्या की गणना कीजिए। तो देखिए त्रिज्या का फॉर्मूला होता है आर इक्वल टू होता है M B upon Q B, ये हमारा फॉर्मूला है।
क्योंकि इलेक्ट्रॉन चल रहा है तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है nine into ten to the power minus के थर्टी वन। वेलोसिटी हमको दे रखी है दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, तो ये है ten to the power eight metre per second. Charge जो है इसका आवेश है one point six ten to the power minus के नाइनटीन, और बी जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका मान है zero point zero nine, zero point zero nine. और जब यहाँ से इसको कैंसिल करेंगे zero point zero one, zero point zero one बार, और जब इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करके हमारा जो आंसर आता है वो आता है six point two five into ten to the power minus के थ्री, माइनस के थ्री इतने मीटर की इसकी त्रिज्या होगी जिस पर ये इलेक्ट्रॉन एक वृत्ताकार मार्ग पर गति करता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा ये है, दो समांतर धारावाही तारों के बीच बल के आधार पर एम्पियर की परिभाषा दीजिए। तो देखिए दो चालक तार हैं जिसमें धारा प्रवाहित होती हैं, मान लो समान दिशा में इसमें धारा प्रवाहित हो रही है, तो इनके बीच लगने वाला बल आकर्षण का होगा और इसके बीच में जो बल का सूत्र होता है वो होता है F upon L equal to एकांक लंबाई पर लगने वाला बल mu naught upon two pi I one I two upon R, I one I two बटे आर, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो देखिए अगर मैं एक एम्पियर की परिभाषा दूं तो यहाँ पे I one और आई टू के मान एक एम्पियर के बराबर तब होंगे जब दोनों तारों के बीच में जो दूरी होगी वो एक मीटर की होगी। उस कंडीशन में क्या होता है कि एफ अपॉन एल का मान होगा, उस कंडीशन में mu naught upon two pi का जो मान होगा एफ अपॉन एल के मान के बराबर होगा, और mu naught upon two pi का मान होता है दो गुणा दस की घात माइनस के सात न्यूटन अपॉन मीटर। तो देखिए इसकी परिभाषा ये बनेगी, दो चालक तारों के बीच एकांक लंबाई पर बल का मान अगर two into ten to the power minus seven, दो गुणा दस की घात माइनस सात न्यूटन अपॉन मीटर हो और यदि चालक तार एक मीटर की दूरी पर स्थित हो तो उनमें धारा का मान एक एम्पियर होता है। इसका मतलब ये है कि चालक तारों के बीच में एक मीटर की दूरी होनी चाहिए और उन चालक तारों के बीच लगने वाले बल का मान दो गुणा दस की घात माइनस सात न्यूटन अपॉन मीटर हो तो उनमें धारा का मान एक एम्पियर होता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। तो सेवर्ट के नियम के समीकरण की सहायता से निर्वात की चुंबकशीलता का मात्रक एवं विमीय सूत्र निकालिए। तो देखो इसका जो फॉर्मूला होता है जो निर्वात की चुंबकशीलता का जो सूत्र होता है म्यू नॉट का, वो होता है न्यूटन अपॉन एम्पियर का whole square, newton upon ampere का स्क्वायर। और यहाँ से अगर मैं विमीय सूत्र निकालूं तो बल का जो विमीय सूत्र होता है M L T minus two और धारा का एम्पियर का होता है ए, तो ये हो गया ए टू। इसको अगर मैं न्यूमरेटर में ले जाऊं, अंश में ले जाऊं, तो ये हो गया M L T minus two A minus two. ये इसका हमारा विमीय सूत्र निकल के आया। निर्वात की चुंबकशीलता का ये सूत्र है M L T minus two A minus two. Next question पे आते हैं, question number five. Question number five हमारा ये है, किसी 20 सेंटीमीटर त्रिज्या के वृत्ताकार लूप में 4 एम्पीयर की धारा प्रवाहित हो रही है। लूप के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना कीजिए। तो देखो इसकी जो त्रिज्या है वो है हमारी 20 centimetre, 20 into ten to the power minus two metre, और इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है वो हो रहा है हमारा 4 एम्पियर का। तो लूप के केंद्र पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है उसका सूत्र होता है B equal to mu naught upon two I upon R. ये इसका फॉर्मूला होता है। म्यू नॉट की वैल्यू होती है four pi, four pi ten to the power minus seven, I का मतलब हो गया चार एम्पियर और टू, और स्मॉल are की वैल्यू है बीस centimetre, twenty into ten to the power minus के टू। और यहाँ से दो से काट दो, यहाँ पे दो बार, और दो से यहाँ पे टेन टाइम्स कैंसिल आउट हो गया। इसकी पावर हो गई नीचे हो गई माइनस के वन, और ऊपर ले जाओगे तो प्लस के वन, तो ये हो जाएगा four pi ten to the power minus के six, four pi ten to the power minus के सिक्स। इतना टेस्ला, इतने टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा है, किसी परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन अपने नाभिक के चारों ओर 0.5 ten to the power minus ten metre त्रिज्या के वृत्ताकार कक्षा में 5 into ten to the power six metre per second की एक समान चाल से घूम रहा है। कक्षा के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना कीजिए। तो देखिए इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, जब हमारे पास वेलोसिटी पता है mu naught upon four pi Q V upon R square, Q V upon R square, ये हमारा फॉर्मूला होता है। Mu naught upon four pi की वैल्यू होती है दस की घात माइनस के सात, क्यू का मान होता है इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर, ये जो इलेक्ट्रॉन दे रखा है one point six ten to the power minus के नाइनटीन, वेलोसिटी हमको दे रखी है five into ten to the power six, तो ये हो गया पाँच गुणा दस की घात छः, ये हमारा इसका मान।
और बटे आर स्क्वायर। आर स्क्वायर का मतलब त्रिज्या का स्क्वायर। तो यहाँ से अगर मैं रेडियस निकालूं तो हमारा हो गया ये zero point five, zero point five दो बार, और ten to the power minus ten का स्क्वायर होता है माइनस का ट्वेंटी, गुणा में घातें जुड़ती हैं। और जब हम इसे सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने के बाद में हमारा आंसर आता है one point two six ten to the power minus के फाइव टेस्ला। इतना इसका चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा ये है, दो समांतर तारों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। दो समांतर तारों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए यदि उनमें से क्रमशः सौ एम्पियर तथा बीस एम्पियर की विद्युत धाराएं प्रवाहित हैं तथा वे एक दूसरे से zero point zero eight newton upon metre के बल से आकर्षित करते हैं एक दूसरे को। तो देखिए इसका फॉर्मूला होता है F upon L equal to two into ten to the power minus seven I one I two upon R, ये इसका फॉर्मूला होता है। और अगर इसमें इसमें मान लगाऊं इसका एफ अपॉन एल का, इसका मान है zero point zero eight newton upon metre, ये अपॉन है। तो यहाँ हो गया हमारा, इसको अगर मैं अगर मैं सॉल्व करूँ तो पॉइंट को अगर दो संख्या इधर ले जाओ तो ten to the power minus two, तो eight into ten to the power minus two, two into ten to the power minus के seven, I one I two. पहला आई है हमारा सौ एम्पियर और दूसरा आई है हमारा बीस एम्पियर का। तो सौ का मतलब हो गया दस की घात दो और बीस को ऐसे बीस लगा दो और आर हमें निकालना है। तो अगर मैं आर को इस साइड ले जाऊं और इसको नीचे लेके आऊं तो आर इक्वल टू हो गया, तो देखिए टू इंटू ट्वेंटी फोर्टी, ये हो गया फोर्टी। और पावर यहाँ कितनी हो गई, पावर हमारी हो गई माइनस के फाइव, माइनस के सेवन, माइनस के टू, माइनस के सेवन प्लस टू, तो ये हो गया हमारा माइनस के फाइव। और अगर इसे नीचे लेके आए तो eight into ten to the power minus के टू, आठ से यहाँ कैंसिल करो फाइव टाइम, और ये हो गया five into ten to the power, इसे ऊपर ले जाके माइनस के तीन। इसका मतलब है कि बीच की जो दूरी है दोनों चालक तारों के बीच में जो दूरी है पाँच गुणा दस की घात माइनस तीन, five into ten to the power minus के थ्री, इतने मीटर की दूरी है। या फिर मैं इसको कह सकता हूँ मिलीमीटर में चेंज कर दूँ तो फाइव मिलीमीटर के बीच की दूरी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पर। क्वेश्चन नंबर एट हमारा ये कहता है, क्या क्षेत्रीय रेखाएं तार के साथ संकेंद्रीय वृत्त बनाती हैं?
तो देखिए हाँ, अगर कोई चालक तार है और तार में धारा प्रवाहित हो रही है तो इसके चारों तरफ, चारों तरफ यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाएं उत्पन्न होती हैं। चारों तरफ यहाँ क्या होता है, चुंबकीय बल रेखाएं होती हैं। इसका मतलब संकेंद्रीय वृत्त बनाती हैं, केंद्र एक होगा और सर्कुलर पाथ जो होंगे वो बहुत सारे होंगे। तो यस, ये जो स्टेटमेंट है हमारा सही है कि चालक तार में अगर धारा प्रवाहित हो रही है तो इसके चारों तरफ कोसेंट्रिक मैग्नेटिक फील्ड बनता है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। स्थिर आवेश के कारण कौन-कौन से क्षेत्र उत्पन्न होते हैं? तो देखिए, अगर कोई आवेश है, आवेश है और जो आवेश है वो रेस्ट में है, स्थिर है, तो स्थिर के साथ में हमेशा वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है। अगर कोई आवेश रेस्ट में है तो वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो हम ये कहेंगे कि यहाँ पे केवल वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा क्योंकि आवेश हमारा स्थिर है। तो इसका ये आंसर है। और कहीं ऐसा हो कि कोई आवेश अगर हमारा मोशन की अवस्था में है, वेलोसिटी से चल रहा है, तो इसमें वैद्युत क्षेत्र भी होगा और चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होगा। दोनों प्रकार के क्षेत्र उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। यह अच्छा क्वेश्चन है, एमसीक्यू क्वेश्चन। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है weber upon metre, weber per metre square, weber या फिर वेबर इंटू मीटर। तो देखिए इसका जो मात्रक होता है वो होता है हमारा weber upon metre square, weber बटे मीटर स्क्वायर। कैसे होता है? तो फाई इक्वल टू होता है बी ए, और यहाँ से अगर मैं बी निकालूं तो ये होता है फाई अपॉन ए। फाई का मात्रक होता है वेबर और एरिया का होता है मीटर स्क्वायर, तो वेबर पर मीटर स्क्वायर इसका मात्रक होता है। तो इसका जो सेकंड ऑप्शन होगा वो हमारा राइट ऑप्शन होगा। तो students ये थे कुछ आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Class 12 के लिए, और हमारा चैप्टर चल रहा था चैप्टर नंबर 4। जो स्टूडेंट चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, जिससे आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मिल सके। Thank you.